होंडा इंडिया का सेकेंड और वर्ल्ड का सबसे बड़ा टू विलर मैनुफेक्चर कमपनी जिसने लेजंडरी फायर ब्लेट से लेकर रियल ओजी सीडी हंडेट तक बहुत वाइड वेराइटीज ओफ टू विलर्स को मैनुफेक्चर किया है जिस कमपनी के नाम पर दो-दो सेल्स के वैसे इंडिया में डिसकंटिन्यू करना पड़ गया अगर हम कुछ स्टैट्स के बारे में बात करें तो यह रहा हॉंडा का सीवियर सीरीज का सेल्स रिपोर्ट इसमें आप साफ साफ देख सकते हो कि हॉंडा सीवियर 150 आर मात्र 935 यूनिट सी सेल हो रहा था और ह बाइक हर महिना 1200 यूनिट इंडिया में सेल होता है मतलब हालत इतना ज्यादा खराब हो गया था कि एक बजट बाइक सूपर बाइक से 15 गुना कम सेल हो रहा था अगर हम इसको इसका डिरेक्ट कॉंपेडिशन यानि यामाहा आर्वन 5 से कंपेर कर दें तो इसका तो भगव एक्चुली में इंडिया में बात क्या है कि इंडिया में लॉजिक से ज़्यादा इमोशन्स भिखता है हम उस देश के वासी है जिस देश में गंगा तो बहती है लेकिन यहां पे नाम और लोगों का गचा भी रोला कटता है मेरा आपसे एक कॉर्शन है आप हमको एक बात कि जब आपका दिमाग में होंडा कमपनी का नाम आता है तब आपके दिमाग में उसका कौन सभाइक आता होगा 100% एक्टिवा ही आता होगा अब मेरा दूसरा सवाल सुनिए जब आपका दिमाग में यामहा कमपनी का नाम आता है तब आपके दिमाग में कौन सभाइक आता ह होगे